नमस्कार, आज हम मौजूद हैं प्राचीन शनि साई धाम मंदिर आईपी एक्सटेंशन में। बात करेंगे पंडित जी से। पंडित जी, कल सूर्य ग्रहण लगने वाला है, इस पे ए, किस राशि पे क्या इफेक्ट पड़ेगा?
जी।
पंडित जी, सबसे पहले तो हम आपका शुभ नाम जानना चाहेंगे।
जी, मैं आचार्य मायाराम वशिष्ठ, श्रीधाम वृंदावन, वर्तमान समय प्राचीन साईं शनि धाम गुफा मंदिर बेस्ट विनोद नगर में बैठ कर के हम आपसे बात कर रहे हैं। आप सूर्य ग्रहण के बारे में जानना चाहते हैं। सूर्य ग्रहण जो होता है उसका एक काल होता है। जब सूर्य ग्रहण पड़ता है तो इसमें राशियों पर भी प्रभाव पड़ता है, हमारे दैनिक जीवन पर भी प्रभाव पड़ता है। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इसके बारे में भी हम आपसे बात कर ही रहे हैं।
पंडित जी, ये जो सूर्य ग्रहण कल लग रहा है, ये किस राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो आप एक एक राशि के बारे में अगर बता दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
जी, ये सूर्य ग्रहण जिसको, जिसके बारे में हम आपसे चर्चा कर रहे हैं, ये कंकण सूर्य ग्रहण है। ये मेष राशि वालों के लिए चिंता, संतान को कष्ट, ऐसा मेष राशि वालों के लिए है। वृष राशि वालों के लिए शत्रु भय और साधारण लाभ है। मिथुन राशि वालों के लिए स्त्री और पति को कष्ट है। कर्क राशि वालों को रोग, गुप्त चिंता व्याप्त हो सकती है। सिंह राशि वालों के लिए खर्च अधिक हो सकता है और कार्य में विलंब हो सकता है। कन्या राशि वालों के लिए ये उत्तम है और इससे कार्य की सिद्धि प्राप्त होगी। तुला राशि वालों के लिए भी ये उत्तम है, इससे धन और लाभ की प्राप्ति होगी। वृश्चिक राशि वालों के लिए ये हानि और कष्ट दे सकता है और इससे धन हानि भी हो सकती है। धनु राशि वालों के लिए थोड़ा सावधान रहें, इससे दुर्घटना, चोट, भय आदि की चिंता रहेगी। मकर राशि वाले धन हानि हो सकती है और कुंभ राशि वालों के लिए उत्तम है, लाभ और उन्नति का योग बनेगा। और मीन राशि वालों के लिए रोग, कष्ट और भय, ये बारह राशियों के लिए अलग-अलग राशि के लिए मैंने आपके बारे में कंकड़ की जो पड़ने वाली सूर्य ग्रहण की आकृति है, उससे जो प्रभाव बारह राशि पर पड़ेगा वो मैंने आपको बताया।
पंडित जी, ये जो लोग इसको देखेंगे उनके ऊपर ये प्रभाव पड़ेगा या नहीं देखने के बावजूद भी ये प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, राशि जिनके लिए अशुभ होता है उनको ग्रहण नहीं देखना चाहिए।
और जिस राशि पर, वैसे ये राशि का प्रभाव बताया है, किस राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, हमारे सौरमंडल की ऊर्जाओं के द्वारा जो प्रभाव पड़ता है उसके लिए हमने आपसे बात की थी, किसके लिए अच्छा है, किसके लिए शुभ है, किसके लिए अशुभ है। ये बारह राशियों पर प्रभाव डालता है। और कल का पड़ने वाला जो सूर्य ग्रहण है उसको आज रात्रि बारह बजे से इसका सूतक काल प्रारंभ होगा। और स्टैंडर्ड जो इसका समय है, ग्रहण का प्रारंभ समय है, वो मैं दिल्ली की बात कर रहा हूँ, अन्य क्षेत्रों में अलग-अलग समय है। तो कल आज 25 तारीख को सायंकालीन 8 बजे से ये सूतक प्रारंभ होगा। कल प्रातः ये ग्रहण प्रारंभ होगा 8 बजे। कंकण प्रारंभ नौ बजकर के छः मिनट पर होगा। इसका परम ग्रास दस बजकर के अड़तालीस मिनट पर होगा। कंकण समाप्त 26 तारीख बारह बजकर के उनतीस मिनट पर होगा और ग्रहण का संपूर्ण समाप्त एक बजकर के छत्तीस मिनट कल दोपहर को होगा।
पंडित जी, आपने अभी बताया कितने बजे सूतक लगेगा, इन राशियों को देखना चाहिए नहीं देखना चाहिए। सूतक का क्या मतलब होता है और सूतक कैसे लगता है?
आप जानते ही हैं भारतवर्ष में किसी एक ग्रहण का सूतक होता है और हमारे यहाँ जातक और मरण का भी सूतक होता है।
जी।
जातक और मरण का 10 दिन तक सूतक रहता है और ये जो ग्रहण का सूतक है वो ग्रहण प्रारंभ होने के 12 घंटे पहले से प्रारंभ हो जाता है। ये सूतक के समय में जब सूतक प्रारंभ होता है तो उस समय से लेकर के परम ग्रास तक हमको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, उन कार्यों को हमें नहीं करना चाहिए। और इसके लिए हमें जैसे शरीर पर तेल मर्दन है, नाखून काटना है, क्षौर कर्म कराना है, मैथुन है, भोजन है, शयन है, इन कार्यों को नहीं करना चाहिए।
पंडित जी, कई किंवदंतियां हैं वैसे तो ग्रहणों को ले, ग्रहण पर लेके, लेकिन कुछ लोगों का यहाँ तक कहना है, एक किंवदंती ये भी है कि राहु केतु जब सूर्य भगवान को पीछे से खदेड़ते हैं और वो भागते हैं तो अपने शरीर का मांस नोच नोच के फेंकते हैं, तो ये क्या किंवदंती हो और क्या है इसकी सत्यता?
देखिए, सूर्य और राहु जब एक साथ में होते तो ये ग्रहण पड़ता है। ऐसे ही सूर्य और चंद्र जब चंद्र और राहु एक एक ही सीध में होते हैं तब ग्रहण पड़ता है। ऐसी ग्रहण की मान्यता है। जिस समय देवताओं के द्वारा समुद्र मंथन किया गया, समुद्र में से अमृत कलश निकला, भगवान धन्वंतरी लेकर के आए, उस कलश को लेकर के दैत्य लोग भाग गए। भगवान ने मोहिनी अवतार धारण किया। मोहिनी अवतार धारण करने के पश्चात में उस कलश को लिया और कलश को लेकर के दैत्यों ने मोहिनी भगवान को दिया। मोहिनी भगवान से कहा, बोले हम दैत्य और देवताओं में इस अमृत का बंटवारा होना है, आपसे अच्छा और कोई बंटवारा नहीं कर सकता, इसीलिए आप इसका बंटवारा करिए। बंटवारा करने के लिए उन्होंने एक पंक्ति में देवताओं को बिठाया, एक में दैत्यों को बिठाया और नेत्रों से इशारा किया कि थोड़ा सा ऊपर हल्का पतला है, जरा देवताओं को पिला दें, फिर नीचे का अच्छा होगा वो आपको पिला देंगे। तो दे, देवताओं को पहले प्रारंभ किया गया। सूर्य और चंद्र दोनों के मध्य में आकर के राहु आ गया। जब मोहिनी भगवान पिलाने लगे अमृत तो देवताओं को पिलाया, सूर्य को पिलाया। जैसे सूर्य ने पीछे देखा, चंद्रमा ने आगे देखा, उन दोनों के बीच में राहु आ गया। राहु आया तो उन दोनों ने, सूर्य और चंद्र ने इशारा किया भगवान को कि राहु ने अमृत पान कर लिया है। तो भगवान ने सुदर्शन चक्र के द्वारा राहु का धड़ अलग कर दिया। तो शिरोच्छेदन जब किया तो जब उसने अमृत पान कर लिया तो मृत्यु नहीं हो सकती, उसमें से केतु बन गए। तो राहु और केतु दो ग्रह हैं हमारे, नौ नवग्रह में जिनकी पूजा होती है, तो ऐसी मान्यता है। तो उन दोनों ने जब बताया कि सूर्य और चंद्रमा ने मुझे मेरी मृत्यु के लिए मुझे तैयार कर दिया, तो इसके कारण से वो सूर्य और चंद्र दोनों से बैर करता है, इसीलिए ये ग्रहण पड़ता है। इसे छाया भी बोलते हैं। व्यक्ति के जीवन में कुछ लोगों को आपने देखा होगा, इसमें ज्योतिष के अनुसार भी जैसे सूर्य और राहु जब एक साथ में होते हैं तो उसे ग्रहण दोष बोलते हैं। वो ग्रहण उनके पिता तक को कष्ट देता है। जिस जातक की कुंडली में सूर्य में के साथ में राहु होता है, वो जातक परेशान रहता है। वो अपने कार्यों को करते करते जब ऐसे लगता है कि मैं पूर्णता की तरफ हूँ, तो वहाँ से वो कार्य उसका पूर्ण नहीं होता, इसीलिए उसे सूर्य ग्रहण बोला जाता है। इसे ज्योतिष की भाषा में ग्रहण दोष बोलते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी। ऐसे पंडित जी बता रहे थे ग्रहण के बारे में, किन राशियों को ग्रहण देखना चाहिए, किसको नहीं देखना चाहिए, किसके लिए शुभ है और किसके लिए अशुभ है। HMTV live के लिए मैं नीरज पांडे, दिल्ली।